नमस्कार दोस्तों, आज की सच्ची घटना शुरू होती है यूपी के उत्तर प्रदेश के मैनपुरी जिले के मंगलपुर गांव में। मंगलपुर गांव में रानी और विकास की धूमधाम से शादी होती है। इसके बाद में वो अपने जीवन को आराम से चलाते हैं, लेकिन धीरे-धीरे एक मंशा जो हर एक माँ-बाप की होती है कि उनको पुत्र प्राप्ति की चाह होती है, इसलिए हजारों मन्नतों के बाद में एक पुत्र पैदा होता है। परंतु पुत्र पैदा होने से पहले एक बहुत ही गजब की उनके साथ घटना होती है कि पुत्र पैदा होने से एक दिन पहले रानी के पिताजी का स्वर्गवास हो जाता है। यहाँ पर यह नाम काल्पनिक यूज किए गए हैं। जैसे ही रानी के पिता का देहांत होता है तो जैसे तैसे वो अपने पिता के घर पहुंचते हैं। माहौल बड़ा गमगीन होता है और सब कुछ चीज़ें सामान्य होती है, परंतु एक बाप का साया रानी के सर से उठ जाता है। लेकिन विकास यहाँ पर पूरी मदद करता है और विकास अपनी पत्नी को सहारा देता है। धीरे-धीरे वो बातें बीत जाती हैं और पूरे रिश्तेदार अपने घर की ओर चले जाते हैं। जैसे कि हिंदू रीति रिवाज के मुताबिक कुछ दिन के बाद में, अ, बैठक होती है। जब कोई किसी घर से चला जाता है तो सब उसमें व्यस्त हो जाते हैं, लेकिन विकास के सर पर एक गजब की जिम्मेदारी आ जाती है, उसके कंधों पर एक बहुत ज़बरदस्त जिम्मेदारी आ जाती है कि उसकी पत्नी को अगले दिन बच्चा होता है और वो हॉस्पिटल जाते हैं और इस जिम्मेदारी से भागने के लिए इधर-उधर तैयारियां करनी पड़ती है, लोगों को बुलाया जाता है, एम्बुलेंस की व्यवस्था की जाती है और सकुशल रूप से रानी को बच्चा पैदा हो जाता है। एक तरफ रानी के पिता का एक दिन पहले स्वर्गवास होना, दूसरे दिन रानी की कोख से एक पुत्र का पैदा होना, ये अपने आप में बहुत जिम्मेदारी वाली बात थी, लेकिन इसको विकास परिपूर्ण रूप से निभा रहा था। एक पैर विकास का घर में खुशियों का था और एक पैर ससुराल में गम का था। विकास ये बार-बार सोचता रहता था कि कैसे दिन आ गए हैं कि मैं पूरी तरीके से जिस घर में डेथ हुई है वहां पर समय नहीं दे पा रहा हूं, लोग आ रहे हैं, लोगों से मिल नहीं पा रहा हूं, ये कैसी विडंबना है। और इधर घर में कई मुद्दतों बाद में एक बच्चा पैदा हुआ है तो इधर भी खुशियां थी, लेकिन अब गम मनाए या खुशियां मनाए ये एक अलग सी बात थी। लेकिन जिस घर में, जिस घर में रानी के पिताजी एक्सपायर हुए थे वहां पर हकीकत में ही एक शोक संवेदना का समय तो था ही, लेकिन वो खुश इस बात से थे कि चलो बेटी को एक बेटा हुआ है, इसलिए बहुत ही खुशी की बात है। धीरे-धीरे बातें सब बीतती चली जाती है, सब कुछ एकदम सामान्य चल रहा है, बच्चा बड़ा होने लगता है और इधर पिता के जाने का गम भी अब धीरे-धीरे उभरने लगता है। लेकिन समय का घोड़ा किसी के भी हाथ में नहीं रहता, इसलिए समय धीरे-धीरे चला जाता है। समय जाते-जाते बहुत सी चीज़ें रानी और विकास दोनों को सिखा जाता है। इसलिए समय की वो घड़ियां अब वहां पर आकर के अटक जाती है कि धीरे धीरे उनका बच्चा आठ साल का हो जाता है, उनकी उम्र आठ साल की हो जाती है। रानी और विकास ये सोचते हैं कि बच्चा बड़ा हो गया है, हालांकि वो पहले कई बार वो जा चुके हैं, लेकिन इस बार हम प्लान करते हैं पाँच सात दिन रहने का, इसलिए हम अपने बच्चे को भी ले चलते हैं। बच्चा और विकास और रानी ये तीनों अपने ननिहाल यानी कि बच्चे के ननिहाल विकास के ससुराल जाते हैं और जाते ही वहाँ पर बच्चे को बोला जाता है कि आपकी ये नानी है, नानी के पैर छुइए। जैसा कि हर संस्कार में हर एक बच्चे को सिखाया जाता है कि आपको यहाँ पर पैर छूने हैं। जैसे ही बच्चा नानी की तरफ देखता है तो वो कुछ बोल नहीं पाता, वो कहता है कि मैं पैर नहीं छूऊंगा। उसके बिहेवियर से बहुत सी अजीब चीज़ें लग रही थी, इसलिए विकास जोर देता है और विकास कहता है कि बेटा ये आपकी नानी है, इनके पैर छूना हमारे धर्म में है और आप इनके पैर छुइए, ये आपके नानी माँ लगती है। इधर रानी भी उसको जोर देती है। अब बच्चा पैर नहीं छू रहा है, वो ज़बरदस्ती करते हैं तो बच्चा बोलता है कि ये मेरी नानी नहीं है, ये मेरी पत्नी है। ये सुनकर के सारे होश उड़ जाते हैं और फिर हंसने लग जाते हैं। अब हंसने लग जाते हैं, कहते हैं कि बच्चा है, शायद ऐसी ही बातें कर रहा है। धीरे धीरे खाने का समय होता है, बच्चे के मामा घर लौटते हैं। खाने पर बहुत सी चॉकलेटें लाई जाती है बच्चे के लिए, क्योंकि उनका एकमात्र भांजा है वो लौट के आया है, उनकी बहन लौट के आई है। बढ़िया आराम से, जैसे कि गाँवों में होता है, बाहर आंगन में पंखा चला करके सारा परिवार एक साथ बैठा है। लेकिन फिर वही बातें चल जाती है कि ये अपनी नानी को पत्नी बता रहा है, बच्चे को पता नहीं क्या हो चुका है, बच्चे को पढ़ाना ज़रूरी है, बच्चे आजकल टीवी देख करके सब खराब हो रहे हैं, माहौल पूरा ख़राब हो रहा है। लेकिन बच्चे को ये बातें जैसे ही पता लगती है, बच्चा वापस कहता है कि मैं सच कह रहा हूँ, जो आप मुझे अपनी नानी बता रहे हैं ये मेरी पत्नी है, और जो आप मुझे अपनी माँ बता रहे हैं ये मेरी ये मेरी बेटी है, और जो दो मामा आए हैं वो मेरे दोनों बेटे हैं। ये सुनकर के हैरान कर देने वाली ये बातें होती है। और एक कहानी यहाँ मुझे भी याद आती है, जब मैं एक अलग प्लेटफॉर्म पर था तब एक सींथल गांव जो बीकानेर में पड़ता है, वहाँ पर एक बच्ची ने जन्म लिया और जैसे जैसे वो साढ़े तीन चार साल की होती है तो वो एक फराटेदार इंग्लिश बोलना शुरू हो जाती है। हम यूँ समझ सकते हैं कि यहाँ पर इस दुनिया में कुछ भी संभव है, होने को कुछ भी हो सकता है। जब मैं उस बच्ची के पास वो इंटरव्यू करने, साक्षात्कार करने पहला ही आदमी था, जब उसके पास पहुंचता हूं, जब मैं उससे बातें करता हूं तो मुझे लगता है कि इसको फ्रेंच बहुत अच्छे से आती है। फिर मैं उसका बैकग्राउंड देखता हूं तो बच्चे के जो बच्ची होती है चार साल की, उसके ननिहाल में कोई भी इंग्लिश नहीं बोल पाता है और जिस वो स्कूल में जाती है, स्कूल उसने छः महीने पहले ही स्टार्ट किया था, तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पर इंग्लिश इतनी फराटेदार नहीं होगी। फ्रेंच इंग्लिश इतनी गज़ब की इंग्लिश होती है कि वो जैसे बच्ची बोल रही थी, आप आपने वो वीडियोस भी मेरा देखा होगा जो मिलियंस में चला है, तो मैं भी चौंक गया था कि चार साल की बच्ची भला इतनी ज़बरदस्त इंग्लिश कैसे बोल सकती है।
लेकिन जब वो बच्ची इंग्लिश बोल रही थी तब उससे पूछा गया कि आपके मम्मी पापा या आपका जन्म पिछले जन्म में कहाँ हुआ था, तो बताया था इंग्लैंड का एक ऐसा विलेज जहाँ पर वो जन्म हुआ था उसका। वो जैसे ही हमने वीडियो पब्लिक किया उसके बाद में इंग्लैंड से उस परिवार के पास फ़ोन आता है। पता नहीं किस प्रकार से वो नंबर लेते हैं, उन, उन तक पहुंचते हैं और कहते हैं कि अगर इंग्लैंड में वो बच्ची बता रही है जिसका उन्होंने हुलिया बताया, वो वाकई में इंग्लैंड के उस गांव में मौजूद हैं और आने जाने का फ़्लाइट का पूरा का पूरा खर्चा वो उठाने के लिए तैयार हैं, अगर वो अपने पूरे परिवार से, पुराने परिवार से अगर वो बच्ची मिलना चाहे तो। बेंगलुरु में वो रहते हैं, उनके पापा और मम्मी बेंगलुरु में काम करते हैं। ये अब डिसीज़न उन पर था कि वो जाएंगे या नहीं जाएंगे, लेकिन ये अद्भुत चीज़ बीकानेर में भी हो चुकी है और ये मैं अपनी आंखों से देख चुका हूँ। बस यही बात इधर हो रही थी कि एक आठ साल का बच्चा पूरी चीज़ें बता रहा था। फिर वो बच्चा बताता है कि अगर आपको विश्वास नहीं है तो मैं ऐसी चीज़ें बताता हूँ कि आपको पूर्णतः मुझ पर विश्वास होने लगेगा। बच्चा बताता है कि मेरी मृत्यु हो गई थी, मृत्यु होने के एक दिन बाद में रानी के पेट से जो बच्चा जन्मा वही मैं हूँ। ये सुन कर के पूरे परिवार वालों के होश उड़ गए थे और बच्चा पूरा सुर्खियों में आ चुका था। इंटरव्यूज लेने की लोगों की लाइनें लग चुकी थी, लोग उसको देखने के लिए आ रहे थे कि मिश्रा जी वापस लौट आए हैं। आखिर ये कैसे संभव हो सकता है कि आठ साल का बच्चा जिसको उन चीज़ों का ज्ञान नहीं है, जिसको उसके बारे में कभी किसी ने बताया नहीं है, वो चीज़ें वापस वही बच्चा बता रहा है। दरअसल ये एक बहुत ही इसको कह सकते हैं अननेसेसरी बात है, लेकिन वो बच्चा बार-बार जोर दे के ये बता रहा था कि ये हकीकत में ही उसके साथ हुआ है और अगर आप नहीं मानते हैं तो ऐसा ही हुआ है। अब वो सारी चीज़ें बताता है, किससे लेन देन है, किस कितने रुपए का कर्जा है, कितने रुपए का लिया है, मैं कौन से वस्त्र पहनता था, कहाँ रहना पसंद करता था, ये सारी चीज़ें जो उस बच्चे को पता नहीं थी, लेकिन वो बच्चा एकदम फटाक से वो चीज़ें बता रहा था। इसलिए हम मान सकते हैं कि पुनर्जन्म की ये अनोखी चीज़ इस दुनिया में कोई ना कोई होती है। आठ साल का बच्चा उस समय मशहूर हो जाता है जब ये बातें धीरे-धीरे मंगलपुर गांव से बाहर निकलती है, फिर मैनपुरी ज़िले तक पहुंचती है और फिर धीरे-धीरे पूरे उत्तर प्रदेश में ये एक घटनाक्रम बन जाता है। इसके बाद में नेशनल मीडिया, सोशल मीडिया, हर जगह उस बच्चे की चर्चा होने लग जाती है कि आखिर आठ साल का बच्चा अपने पूरे जन्म को वापस कैसे याद कर लेता है। ये पुनर्जन्म की कहानियाँ सिखाती है कि इंसान कभी मरता नहीं है, बल्कि अलग-अलग अवस्था में जन्म लेकर के अपनी जोनियों को पूरा करता है। लेकिन यही हम कहना चाहेंगे यहाँ पर कि जब इंसान मर के भी इंसान के रूप में जन्म लेता है तो बहुत सी स्वाभाविक बात है कि उस, उसके कुछ अच्छे कर्म होंगे, तभी इस जन्म में उसको पुराने जन्म की याद आती है। आपको क्या कहना है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। तब तक के लिए नमस्कार। और किन किन ने वो मेरा पिछला वीडियो देखा है वो भी आप बताएंगे। धन्यवाद।